हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज mp set का एग्जाम था, आइए उस पेपर को ही हल कर लेते हैं। अ, तो सवाल नंबर एक, यानी कि हिंदी के पोर्शन में अगर हम जाएं तो सवाल नंबर इक्यावन, एक गीत सबसे पहले दिया गया है। गीत का अंश आपको बताना है किस नाटक से है। और गीत कुछ इस तरीके से था कि राम के नाम से दोनों नयन बिनु, सूरदास भय कवि कुलराई। आ, एक गीत आपने सुना होगा, राम भजो भाई राम भजो, महंत अपने शिष्यों के साथ गाता है। तो अंधेर नगरी से ये गीत लिया गया था। तो पहले का उत्तर जो है वो डी हो जाएगा, अंधेर नगरी, ये सही उत्तर होगा इसका। सवाल नंबर दूसरा, फिर एक नाटक से सवाल है। स्थान है तक्षशिला के गुरुकुल का मठ। इतना पता लगते ही आपको पता लग जाएगा कि कौन सा नाटक है ये। चाणक्य और सिंहरण जो है आपस में बात कर रहे हैं। नाटक का प्रथम अंक, प्रथम दृश्य, तो स्वाभाविक तौर पर जाने गए होंगे, इतना संकेत बहुत होता है। चंद्रगुप्त नाटक का ये अंश लिया गया है, ठीक है। सवाल नंबर तिरपन की बात करते हैं। ध्रुव स्वामिनी नाटक का पात्र इनमें से कौन सा नहीं है? मंदाकिनी ध्रुव स्वामिनी के पात्र है, कोमा है, खिंगिल है, ये ध्रुव स्वामिनी के पात्र हैं। देवसेना जो है वो ध्रुव स्वामिनी नाटक का पात्र नहीं है, जबकि वो स्कंदगुप्त का पात्र है। चलिए फोर्टी, फिफ्टी फोर पर आते हैं। फिफ्टी फोर में एक और, अ, नाटक से सवाल है। जो कुछ सुंदर था, शुभ था, कोमलतम था, वह हार गया, द्वापर युग बीत गया। उक्त कथा गायन का संबंध अंधा युग नाटक के किस अंक से है? ये शुरुआत में ही है, तो पहले अंक में ये लिया गया है। तो पहले अंक से ये, अ, जो गायन का संबंध, कथा गायन का संबंध जो है वो पहले अंक से ही है। अगले सवाल की तरफ आते हैं, फिफ्टी फाइव, सिंदूर की होली नाटक की दो स्त्री पात्र आपको बताना है। दो मुख्य पात्र हैं, चंद्रकला और मनोरमा, सबको ज्ञात ही है इसका। तो इसका सवाल का उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि चंद्रकला और मनोरमा सही है। सवाल नंबर छप्पन की तरफ आते हैं। बहुत फेमस पंक्ति है, विलोम क्या है? एक असफल कालिदास और कालिदास एक सफल विलोम। आषाढ़ का एक दिन से ये पंक्ति ली गई है, नाटक मोहन राकेश द्वारा लिखा गया है। ये पंक्ति बोलता कौन है, ये कथन किसके द्वारा कहा गया था, ये सवाल किया गया था। तो ये कथन था विलोम के माध्यम से ही कहा गया था। ये मल्लिका नहीं बोलती है, कालिदास भी नहीं बोलता है, अंबिका भी नहीं बोल रही है, ये विलोम बोल रहा था। विलोम कालिदास से जब बातचीत करता है तब का ये कथन है। सवाल नंबर सत्तावन, ये नाटक जो है इब्राहिम अलकाजी के साथ इस बातचीत के बाद लिखा गया था कि हिंदी में आम आदमी का समसामयिक नाटक नहीं है। ये गद्यांश का संबंध किस नाटक से है? ये गद्यांश का संबंध जो है वो बकरी नाटक से है। बकरी नाटक, अ, में ये कहा गया है कि अगर हिंदी में कुछ ऐसा नाटक लिखा जाता जो आम आदमी की भावनाओं के साथ न्याय कर पाता या आम आदमी का समसामयिक नाटक होता तो शायद इस नाटक को लिखने की आवश्यकता ना होती। तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने बकरी में ये बात कही है, ठीक है। तो अगले सवाल की तरफ आते हैं, अट्ठावन की तरफ। अट्ठावन है, धीरे धीरे अंधकार, अंधकार के अंधकार में बच्चों के रोने की, सिसकने की आवाज़ें आती हैं। धीरे धीरे प्रकाश, सात आठ वर्ष का अश्वत्थामा जमीन पर पांव घिसलाता मचल रहा है। ये दृश्य परिवर्तन की सूचना किस नाटक की है? देखिए, अश्वत्थामा का जिक्र हमारे पास दो ही नाटक में है, या तो अश्वत्थामा का जिक्र है अंधायुग में या एक और द्रोणाचार्य में। लेकिन यहाँ जो ये सवाल किया गया है, सात आठ वर्ष का अश्वत्थामा जमीन पर पांव फिसलाता घिसलाता मचल रहा है और धीरे धीरे अंधकार अंधकार में बच्चों के रोने की सिसकने की आवाज़ें आ रही हैं, ये आपको एक और द्रोणाचार्य की तरफ खींच के ले जाएगा। तो सवाल का सही उत्तर हो जाएगा एक और द्रोणाचार्य। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ आते हैं। 59, आ, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प असत्य है? स्थान है दिल्ली में अंजलि दीदी के बंगले की बैठक और खाने का कमरा। अंजू दीदी नाटक से ये बात है, इतना पता लग गया है। पहला अंक है गर्मियों में एक दिन, ठीक है, ये बात सही है। पहला अंक 1933 में जब उसमें दिखाया गया है, गर्मियों का दिन ही दिखाया गया है। दूसरा अंक है 20 वर्ष के बाद सर्दियों का एक दिन दिखाया गया है, ये भी सही है। उन्नीस सौ तिरपन में जब दोबारा इस नाटक में दूसरे अंक की शुरुआत होती है तो 20 वर्ष बाद उन्नीस सौ तिरपन की बात होती है, तो सर्दियों की बात होती है। तीसरा अंक 25 वर्ष बाद बरसात का एक दिन, <laughs> नाटक में दो ही अंक हैं, तीसरा तो है ही नहीं, तो असत्य हो जाएगा ये डी ऑप्शन। तीसरा अंक है ही नहीं, दो ही अंक का नाटक है। चलिए 60 नंबर पे आते हैं। आज सरोहा में घटी छोटी से छोटी घटना भी इसी सीट के साथ जोड़कर देखी परखी जा सकती है। सरोहा सीट की बात अगर बात करें, सरोहा का नाम ही आपको पता लग जा रहा है, बीसू और बीसू की मौत, वरना और दिन होता तो क्या तो बीसू और क्या बीसू की मौत। तो ये महाभोज का एक संदर्भ है, तो महाभोज से कथन जो है लिया गया है। ठीक है, सरोहा का जिक्र भी महाभोज में है। राजनीतिक जो घटनाक्रम आप देख सकते हैं यहाँ, जैसे बात की गई ना, छोटी से छोटी घटना इस सीट के साथ जोड़कर देखी गई है, तो राजनीतिक संबंध यहाँ पर दिख ही रहा है। और मुख्य पात्र जो है एक उसका दिख रहा है उसमें बीसू, तो ये महाभोज का पात्र है। अगला सवाल जो है 61, सीधा सवाल है, वन लाइनर, संस्कृति और सौंदर्य निबंध के लेखक कौन है? तो संस्कृति और सौंदर्य निबंध के जो लेखक हैं वो नामवर सिंह हैं। ठीक है, वन लाइनर क्वेश्चन है। सवाल नंबर 62, मैं इनकी आशा, आकांक्षा, उत्साह, साहस और उद्यमता आदि से वैसे ही अनुप्रमाणित और आविष्ट रहूंगा जैसे चुंबकीय आकर्षण क्षेत्र में पड़कर साधारण लोहा भी चुंबक बन जाता है। बहुत ज़बरदस्त पंक्ति है ये, और इतना ही फेमस और प्रसिद्ध ये निबंध था, आपको ध्यान आ ही गया होगा। उत्तर फाल्गुनी के आसपास निबंध जो है उसमें से हमने इस पंक्ति को लिया है। ठीक है, तो ये सवाल और ये निबंध दोनों खास हैं। मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा एक बार ज़िंदगी में अगर इस निबंध को पढ़ने का मौका मिले तो ज़रूर पढ़िएगा, बहुत कुछ सिखाने वाला ये निबंध है।
चलिए अगला सवाल है सवाल नंबर 63 इनका जीवन बर्फ की पवित्रता से पूर्ण और वन की सुगंध से सुगंधित है। इनके मुख, शरीर और अंतःकरण सफेद, इनकी बर्फ, पर्वत और भेड़ सफेद। गडरिये वाला प्रसंग जो है, पंक्ति के लेखक का नाम क्या है? ये निबंध का नाम आप बताइए कौन सा है? गडरिये का प्रसंग भी उसमें है, ठीक है। तो इस पंक्ति के लेखक का नाम है सरदार पूर्ण सिंह। सरदार पूर्ण सिंह का जो निबंध है उससे ये पंक्ति ली गई है। निबंध का नाम क्या है ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सवाल नंबर 64, प्रताप नारायण मिश्र, इनके अधिकतर निबंध किस पत्र में प्रकाशित हुए थे? तो ब्राह्मण जो पत्र निकलता था उनमें इनके अधिकतर निबंध प्रकाशित होते थे। सवाल नंबर 65, उठ जाग मुसाफिर के लेखक का नाम क्या है? उठ जाग मुसाफिर वन लाइनर क्वेश्चन है सारे के सारे। विवेकी राय का ये निबंध है, तो विवेकी राय इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट 66, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंधों की विशेषता क्या है? आचार्य रामचंद्र के शुक्ल के जो निबंध है भाव और मनोविज्ञान संबंधी निबंध है, बिल्कुल सही है। आलोचना का सैद्धांतिक और व्यवहारिक रूप इनके निबंधों में देखने को मिलता है, ये भी सही है। तो दोनों सही हो जाएंगे इसका, दोनों ए और बी दोनों सही हैं। तो जिस जिस साथी ने ए और बी का चुनाव किया है उनका उत्तर एकदम सही है। व्यापक मानवतावादी दृष्टि और गंभीर सांस्कृतिक निष्ठा किसके निबंधों की प्रमुख विशेषता है? अगर आपने निबंध के बारे में जानना हो या रामस्वरूप चतुर्वेदी की अगर इतिहास की किताब अगर हम उठा के देखें, यदि आपने पढ़ी हो, तो उसमें साफ-साफ लिखा है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों की जो विशेषताएं हैं उनमें आप देखेंगे व्यापक मानवतावादी दृष्टिकोण और गंभीर सांस्कृतिक निष्ठा यदि किसी के निबंधों में दिखाई देती है तो हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों में दिखती है, ठीक है। सवाल नंबर अड़सठ की तरफ आते हैं। 68 क्या कहता है? विद्यानिवास मिश्र द्वारा लिखित निबंध इनमें से कौन सा है? बहुत आसान सवाल है। आ, मजदूरी प्रेम पता ही है आपको किसका है, ऊपर मैंने जिक्र भी कर दिया था। उठ जाग मुसाफिर, अभी थोड़ी देर पहले सवाल देखा, विवेकी राय। संस्कृति सौंदर्य आपका नामवर सिंह का निबंध है। मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, ये विद्यानिवास मिश्र का निबंध है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है। अगला सवाल 69, अमेरिकन, अंग्रेज, फ्रांसिस आदि तुर्क सब सरपट दौड़ जा, जाते हैं, सबके जी में यही है कि पाला हम ही पहले छू लें। ये किस निबंध का अंश है? ये तो व्यंग है और शिव शंभू के चिट्ठे से लिया गया है। किसका है? शिव शंभू के चिट्ठे से। देखिए आप समझ जाइए, सबके जी में यही है कि पाला हम ही पहले छू लें। तो ये भाषा जो है आपको साफ-साफ इंडिकेट कर देगी कि बालमुकुंद गुप्त ने लिखा ही है, ठीक है। तो शिव शंभू के चिट्ठे सही उत्तर हो जाएगा, जिसका शिव शंभू के चिट्ठे है ऑप्शन उसका सही है। शिव शंभू के चिट्ठी किसको संबोधित किया गया है? लीजिए अगला सवाल यही है। तो जिस भाई ने इसका उत्तर लॉर्ड कर्जन लगाया है, लॉर्ड कर्जन के नाम उन्होंने चिट्ठी लिखी थी, तो उनका सही है। चलिए एक सवाल आपसे वैसे एक्स्ट्रा पूछ लेते हैं, कितने चिट्ठे लिखे थे बाल मुकुंद गुप्त ने लॉर्ड कर्जन के नाम? ठीक है, ऑप्शन में आप कमेंट में ज़रूर करके बताइएगा। ठीक है, सवाल नंबर इकहत्तर, सेवेंटी वन, लेखक के अनुसार माटी की मूर्तों में क्या चीज़ है? माटी की मूर्तों में जिंदगी है। शुरुआत में ही बताया है ये, माटी की मूर्तों में क्या है? जिंदगी है। ठीक है, जब तक इंसान अंधेरी रात न देखे तब तक रोशनी की वक्त उसे कैसे मालूम हो? उपयुक्त अंश किस रचना से लिया गया है? जब तक इंसान अंधेरी रात न देखे तब तक रोशनी का वक्त उसे कैसे मालूम होगा? तो 72 नंबर ये जो है शिवरानी देवी का जो रचना है हमारी प्रेमचंद घर में, उसमें से ये प्रसंग लिया गया है। ठीक है, तो प्रेमचंद घर में जिसका चुनाव है उसका सही है। आप उधरी किसकी आत्मकथा है? देखिए कैसा सवाल आया है। तो वन लाइनर सवाल सीधे सीधे हैं। रमणिका गुप्ता की जो आत्मकथा है उसका नाम है आप हुदरी। मन्नू भंडारी वाली कौन सी है? एक कहानी है अभी। शिवरानी देवी की कौन सी है? शिवरानी देवी की तो आत्मकथा तो नहीं, उन्होंने जीवनी लिखी है हमारे जो पाठ्यक्रम में है। ठीक है, शिवानी की ये आप हमें कमेंट करके बता दीजिए। ठीक है, 74 की तरफ आते हैं। भोलाराम का जीव में पेंशन के लिए रिश्वत के तौर पर बड़े अफसर ने क्या रख लिया था? बहुत अच्छा सवाल है ये। भोलाराम का जीव में बहुत मतलब रचना के अंदर से सवाल पूछा गया है। पेंशन के लिए रिश्वत के तौर पर बड़े अफसर ने क्या रख लिया था? तो इसमें ऑप्शंस आपके पास हैं रुपये, गदा, वीणा और बांसुरी। तो सही उत्तर इसका जो है वो है वीणा। तो उन्होंने वीणा रख ली थी। ठीक है, स्वाभाविक तौर पर बात है, नारद जो है वीणा लेकर के जाते हैं। ओके, 75, जामुन का पेड़ किसकी रचना है? जामुन का पेड़ कृष्णचंद्र की रचना है, वन लाइनर है। 76, किसी भी शासन के दो प्रमुख अंग होते हैं, सुरक्षा और विधि व्यवस्था। यदि कायस्थों ने हिंदू शासन की विधि व्यवस्था संभाली होगी तो सुरक्षा व्यवस्था क्षत्रिय संभालते होंगे, तो उन्होंने मुस्लिम शासन में भी यह कार्य किया होगा। ये अंश जो है किस पुस्तक से लिया गया है? तो ये अंश जो है संस्कृति के चार अध्याय से लिया गया है। वो हमारी संस्कृति के बारे में बताया गया सीधा सीधा कि शासन के दो अंग होते हैं, अगर उन्होंने ये संभाला होता तो ये सुरक्षा व्यवस्था क्षत्रिय संभालते हैं। तो ये संस्कृति के चार अध्याय का जिक्र है। मेरी तिब्बत यात्रा में प्रथम खंड कौन सा है?
मेरी तिब्बत यात्रा में प्रथम खंड है ल्हासा से उत्तर की ओर, ठीक है, तो ल्हासा से उत्तर की ओर ये पहला खंड है। 77 हो गया। 78 की तरफ आते हैं। 78 क्या कहता है? संस्कृति के चार अध्याय के लेखक का नाम क्या है? तो संस्कृति के चार अध्याय जो है वो लिखा गया था रामधारी सिंह दिनकर द्वारा। 79, जीवनी लेखन में किन घटनाओं का चयन किया जाता है? देखिए जीवनी लेखन में संवेदना की गहराई होनी चाहिए, वो वाली घटनाएं ली जाती हैं। अनुभव का श्रृंखलाबद्ध कलात्मक चयन भी होना चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। और भावों को आंदोलित करने की शक्ति हो, आलोड़ित करने की शक्ति हो, ये भी क्रम इसका सही है। भाव भी हो, संवेदना भी हो और श्रृंखलाबद्ध तरीके से चीज़ें चलती रहें, वो सब बातों को देख करके ही, उन घटनाओं को शामिल करके ही जीवनियाँ लिखी जाती हैं। तो ये सारे के सारे विकल्प जो हैं एकदम सही हैं, दुरुस्त हैं। सवाल नंबर 80 क्या कहता है? मुर्दहिया किसकी आत्मकथा है? मुर्दहिया तुलसीराम की है। तुलसीराम की आत्मकथा का नाम है मुर्दहिया, ठीक है। सवाल नंबर 81, पाली भाषा तथा अशोक की धर्मलिपियों का कालक्रम क्या है? तो सवाल नंबर 81 जो है भाषा विज्ञान से है, उसका सही उत्तर हो जाएगा कि 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक जो पाली भाषा और अशोक की धर्मलिपियों का कालक्रम माना जाता है, 500 ईसा पूर्व से पहली शताब्दी तक, यानी पहली ईस्वी तक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा बी, ठीक है। सवाल नंबर 82, जॉर्ज ग्रियर्सन ने आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं को कितने भाषा समुदायों में बांटा है? अब ये सवाल जो है ये थोड़ा सा टिपिकल सवाल है, क्योंकि जॉर्ज ग्रियर्सन ने भारतीय आर्य भाषाओं का जो वर्गीकरण किया है वो 3 बार किया है, प्रथम वर्गीकरण, द्वितीय वर्गीकरण और तीसरा वर्गीकरण, और उसमें भाषा समुदाय तीनों में अलग-अलग बांटे गए हैं। अब ये कौन से का मानेगा, ये पहले का मानेगा कि दूसरे का मानेगा कि तीसरे का मानेगा, ये आप आयोग पर ही छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो हमारे नज़रिए से इस सवाल को हम कॉम्प्लिकेटेड इसलिए मानते हैं क्योंकि 3 वर्गीकरण है और तीनों के अलग-अलग अंश हैं, ठीक है। तो इसको निगाह रखनी पड़ेगी कि आयोग इसमें क्या मानता है। सवाल नंबर 83, नागर अपभ्रंश के व्याकरण के लेखक हैं कौन? तो नागर अपभ्रंश के व्याकरण के जो लेखक हैं वो हेमचंद्र हैं। क्या है? हेमचंद्र। इसका सही उत्तर हेमचंद्र हो जाएगा। इनमें से कौन सी ध्वनि अंतस्थ व्यंजन है? यार अलावा है, यार, यार अलावा ये जो है अंतस्थ ध्वनियाँ होती हैं, तो इसमें र आपको दिखाई दे रहा होगा, यार अलावा, ठीक है, तो ये अंतस्थ होती हैं। खुशबू जो है उसमें उपसर्ग आपको बताना था नेक्स्ट, बहुत आसान सवाल है। तो इसमें उपसर्ग आगे वाला होता है, जो शब्दांश होता है आगे लग करके मूल शब्द का अर्थ परिवर्तित कर देता है, वही तो उपसर्ग होता है। तो खुश उपसर्ग है इसमें, कौन सा है? खुश, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो 86 नंबर पे आते हैं, वाग युद्ध में कौन सा समास है? वाग युद्ध यानी कि वाणी के साथ जब हम युद्ध करते हैं, वाक युद्ध करते हैं किसी के साथ, तो एक साधन की आवश्यकता पड़ती है और साधन हमेशा कर्ण तत्पुरुष में होता है। तो कर्ण तत्पुरुष जिसने भी टिक किया है उसका सही है। इनमें से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा होते हुए जातिवाचक संज्ञा के तौर पर प्रयुक्त होता है? देखिए यहाँ ऑप्शन जो दिए गए हैं, एक पंडित जी ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। पंडित एक जाति भी होती है और जवाहरलाल नेहरू के लिए भी प्रयोग होता है। तो पंडित जी ये जवाहरलाल नेहरू के लिए प्रयोग होता है, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा जरूर है, लेकिन ये पंडित जी जो है जातिवाचक के तौर पर भी हम प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो पंडित जी इसका आ, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, मोहन का कुछ खो गया है, मोहन का कुछ खो गया है तभी टॉर्च से ढूंढ रहा है, तो इसमें सर्वनाम कौन सा है? तो सर्वनाम इसमें मोहन का कुछ खो गया है तभी टॉर्च से ढूंढ रहा है, तो ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, मोहन का कुछ खो गया है। ठीक है, पक्का नहीं पता है क्या खोया है, निश्चय नहीं है, अनिश्चय है। ठीक है, सवाल नंबर 89, भाषा रूप के विभिन्न स्तरों पर एकरूपता लाने के कार्य को क्या कहा जाता है? कि भाषा के अगल विभिन्न स्तर पर हम एकरूपता लाने का प्रयास करते हैं तो मानकीकरण बोला जाता है उनको, भाषा का मानकीकरण। ठीक है, तो मानकीकरण सही हो जाएगा। सवाल नंबर 90 की तरफ आते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में उल्लेखित क्या है? तो तीन सौ सैंतालीस ये कहता है कि किसी राज्य की जनसंख्या के पर्याप्त भाग द्वारा बोली जाने वाली भाषा के संबंध में उपबंध जो है वो तीन सौ सैंतालीस के तहत होता है। ठीक है, तो ये डी ऑप्शन इसका जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट 91 की तरफ आते हैं। आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। तो ये विद्यापति के बारे में रामचंद्र शुक्ल का कथन है, रामचंद्र शुक्ल इसमें कहीं ना कहीं होगा, ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। 92 की तरफ आए, 92 को देख लेते हैं। 92 भी एक कथन है, किस कवि के बारे में है ये कथन यहाँ दिया गया है कि इसके साथ ही मनुष्यत्व की सामान्य भावना को आगे करके निम्न श्रेणी की जनता में उन्होंने आत्मगौरव का भाव जगाया। तो निम्न श्रेणी की जनता में आत्मगौरव का भाव जगाने वाले कबीर थे। कौन थे? कबीर थे। तो ये कबीर के बारे में है, सीधा सीधा पता लग रहा है, बहुत आसान जो सवाल बने हैं, कबीर सीधा सीधा है। सवाल नंबर 93, निगम अगम साहब सुगम राम सांचली चाह अंबु असन अवलोकियत सुलभ सबही जगमाए। ये कथन जो है, ये पंक्तियां किस कवि की हैं ये आपको बताना है। तो ये तुलसीदास की हैं। निगम अगम साहब सुगम राम संचली चाह अंबु असन अवलोकियत सुलभ सबही जगमा। तो ये किसकी है? तुलसीदास की पंक्तियां हैं। 94, भाषाभूषण। भाषाभूषण निम्नलिखित में से किस कवि की रचना है? वन लाइनर सवाल है सीधा सीधा। तो भाषाभूषण जो है महाराज जसवंत सिंह की रचना है।
भूलोक का गौरव, प्रकृति का पुण्य लीला स्थल कहाँ, फैला मनोहर गिरी हिमालय और गंगा जल कहाँ, जहाँ संपूर्ण देशों से अधिक किस देश का उत्कर्ष है, उसका की जो ऋषि भूमि है वह कौन, भारतवर्ष है। तो ये मैथिली शरण गुप्त की पंक्ति है। किसकी पंक्तियां हैं? मैथिली शरण गुप्त की पंक्तियां हैं। रचना का नाम बहुत फेमस रचना है, आपको पता है ना? नाम लिख के जरा बताइए कमेंट में कौन सी रचना है। सवाल नंबर 96, मारेसी मोही कुंठाओ, यह निबंध जो है ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी का है। वन लाइनर क्वेश्चन है, सीधे सीधे सारे के सारे। अगली पंक्ति देख लेते हैं 97, यह सच है बार बार हार हार में गया, खोजा जो हार अक्षार में नया, उसी धूल तन सारा भर गया, नहीं फूल जीवन अविकच है, यह सच है। तो यह सच है, ये आ, जो पंक्तियां हैं, काव्य की पंक्तियां जो हैं, ये निराला जी की पंक्तियां हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की पंक्तियां। 97 का ये डी ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा। 98 पर आते हैं। 98 क्या कहता है? 98 कहता है भैया सिंदूर की होली 1934 का नाटक है, किसकी रचना है? तो सिंदूर की होली लक्ष्मीनारायण मिश्र का नाटक है। सही वन लाइनर क्वेश्चन है ये भी आपका। तो 99 गैंग्रीन कहानी, गैंग्रीन का दूसरा नाम पता है रोज, वो कहानी किसकी है? सच्चिदानंद, और उसके आगे क्या है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, अज्ञेय की रचना है। ठीक है। सवाल नंबर 100, मैं उन व्यक्तियों में से हूं और ऐसे व्यक्तियों की संख्या शायद दिन प्रतिदिन घटती जा रही है जो भाषा का सम्मान, सम्मान करते हैं और अच्छी भाषा को अपने आप में एक सिद्धि मानते हैं। ये आज सुबह ही हमने सवाल किया था, आज सुबह ही ये सवाल किया था। ये अज्ञेय की पंक्ति है। किसकी पंक्ति है? अज्ञेय की पंक्ति है। तो 100 तक हमने कर ली है सवाल, 50 सवाल बाकी हैं। दूसरा वीडियो हम जल्द ही अपलोड करेंगे, सुबह तक आपको वो भी मिल जाएगा। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं अगले 50 क्वेश्चनों के साथ। तब तक आप अपनी आंसर की को मिला लीजिए और देख लीजिए किसके कितने सवाल ठीक हुए हैं। सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करते हैं मैक्सिमम विद्यार्थी जो है इसमें सफल रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आपको ये हमारा सोल्यूशन कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।